अकत कथा विचारियें प्रोग्राम अकत कथा विच विच होना पा गुरु करदे महान कीर्थनिये पाई सत्ता जी अते राय बलवांड जी दिवारते कथा सर्वन करांगे पाई सत्ता जी अते राय बलवांड जी कौन सन ते केड़े गुरु सहबाना दे दरवार विच कीर्थन करया करदे सन पाई मर्दाना जी गुरु करदे पहले कीर्थनी होए उनना देगा दो पुतर पाई रायदा जी ते पाई सायदा जी होए पाई रायदा जी तलवंडी ठीके रहे अते पाई सायदा जी करतार पुरा गे पाई सायदा जी अक्सर गुरु अंगर देव जी दे दरवार विच कीर्तन करया कर देशन इन्ना दे अगां दो पुत्तर हुए पाई सालो जी ते पाई बानो जी पाई बान्नों जी अते पाई सालों जी अक्सर गुरु अमर्दाह जी अते गुरु रामदाह जी दे दरबार विच कीर्तन करया कर देशन। अगहां चलके पाई सत्ता जी अते राय बलवांड जी गुरु अर्जन देब जे दरबार दे महान कीर्तनिये हुए। अलाही बाणी नुँ अपने साज्जाते तो ना देके अपनिया मनोहर वाजा रही संगत नुँ निहाल करया करदेसन। शिरी गुरु अर्जन देव जी ने अपनी बाणी दे नान नाल पहले चार गुरु सहबाना दी बाणी नू भी पाई गुर्दाज जी दे राही शिरी गुरु ग्रांसा बिच दर्ज करवाया. गुरु सहबान दी बाणी दे नार नार होर महापुर्खा दी बाणी भी शिरीगुरु ग्रांसा विच दार्ज करवाई जिले के वकरियां वकरियां जाता अते तर्मानार सब्मन्द रख दे सन। इनना ही महापुर्खा विच्चों 27 जी ते राय बलवंड जी आउंदेने जिना दीबाणी राग रामकली विच शिरीगुरु ग्रांसा विच शिरीगुरु अर्जन देब जी ने दर्ज करवाई शीरी गुरु ग्रांसा विच राग रामकली विच तेन बारा दर्जने पहली गुरु अमर्दाह जी दी, दूसरी शीरी गुरु अर्जन देब जी दी, ते तीसरी 25 अते राय बल्वांड जी दी पर इन्ना वारा विच कुछ अंतर है गुरु सहबांदिया जणिया वारा ने ओन्ना दे नाल स्लोक दर्जने पर राय बल्वांड जी अते 27 जी दी वार नाल स्लोक दर्जने एक केवल अठ पौडिया विच दर्ज है एवार शिरी गुरु ग्रान साब जी दे पावन अंगा नौसो च्याट तो नौसो ठाट तक दर्ज है आओ अपा हुण 25 जी अते राय बल्वांड जी दी वार दी कथा सर्वन करते हैं ते कथा कर रहेने पांथ दे प्रसिद कथा वाचक 25 पाई जग जी सिंग जी ते उन्ना नीचा नादा साथ दे रहेने 25 फथे सिंग जी आओ अपां एश वार दी कथा सर्वन करते हैं ते अदार ने साहिब शीरी गुरु ग्रान साब जी ते टीका करताने परफेसर साहिब सिंग जी इन्न दा एटी का पंत परवान है जिस्दा नाय शिरी गुरू ग्रान सहब दरपन कली की वार राए बलवांड तथा सतै डूम आखी नाओं करता कादर करे क्यों बोल हो वैं जो खीम दैं दे गुणा सत पैन पराब है पारंगत दान पड़ी मंदैं नाओं करता कादर करे क्यों बोल हो वैं जो खीम दैं दे गुणा सत पैन पराब है पारंगत दान पड़ी मंदैं वाहे गुरुची का खालसा वाहे गुरुची की फत्य गुरु रूप खालसा सा संगची जिमें के एस प्रोग्राम दे टाइटल दे रहीं वी कैन लर्न वेरी इजली असी समय सक दियां इस गल्लुँ सत्गुरु गुरु अमर्दास पाथ्चा जी महराज जिस रागंदरे बानी दर्जय है उसे रागंदरी बानी दाना है अनांद समुच्चा सेख जगत सतकार वजो उनु अनांद साहिब कह के संबोधन उन्दै ओदे विच्च गुरु अमर्दास पाथ्चा जी महराज मेरा अंदेसाई किर्पा बक्षिश महरामत करदेने आवो संत प्यारेव मैं एवे समय दां एवड उचा हुवे कोई ते सूचे को जाने सोई जदुजे लफजां विच ब्रम ग्यानी की गात ब्रम ग्यानी जाने जिनने मर्जी प्रमान असी पावन बानी दे विच्चों पढ़ लईए समझ लईए विचार लईए जो बेस है ओ मेरे सत्गुरा ने एसे तरह रखे आए गुर्देव किर्पा प्यारे ने आवो संत प्यारे ओ अकाथ यह अकाथ कथा सड़े इस प्रोग्राम धा टाइटल है की करें कहानी बड़ा मुश्किल कंसेप्ट है यह अकाथ है अकाथ दे अकरी अर्थकी ने जिननों कत्या नहीं जा सकदा अन एक्स्प्लेन एबल जेस दे बावत बियान नहीं कीता जा सकदा ते असी ओस अकाथ नों कतंदी कोशिश कर रहे हैं सचाई ते एए जिमें साथ गुरु गुरु अर्जन सापाथ्चा जी माराज के इंदने प्राव की उस्तत करो संत मीत बिलकुल पैरलर जड़े शब्द ने मेरे साहिब ने किरपा की ते ने नाल गे टांग दसे है सावधान शरीर नाल संबांध राखद है एक आगर कॉंसेट्रेशन माइंड दी एक आगरता माइंड एक सोर जिन्नों असा दिवार अंदर गुरु देव के इंदने जे एक हुए ता उगवे जे एक आगर हुएंगा कॉंसेट्रेट करेंगा एक पॉइंट देवते ताई मंजले मक्सूद वालवार सकेंगा पहुंच सकेंगा सत्गुरु गुरु अर्जन साप अच्छा जी माराज किर्पा बक्षिश का रहे ने गुर से खमीत चलो गुर चाली जो गुर कहे सोई पाल मानो हर हर कथा निराली अपां फेर उस पंक्ति वालाविये जिस पंक्ति अंदर मेरे सत्गुरु गुरु अमर्दास ने किर्पा कीती है आवो संत पेयारे ओ अकात की करें कहाणी जे ओ कथया नहीं जा सकदा ते साथ संगत फेर केड़ी कहाणी है जिननु करन वास्ते मेरे सत्गुरु जी सानु सारे अनु तागीद कार रहने प्रेर ना कार रहने जे आप गौनाल इस टाइटल नू बाचो थले लिखियां होईयां पंक्तियां वालते आंडे हो ते बड़ा सपस्ट लिखे है तेरी अकात कथा कथन ना जाई ते मेरे सत्गुरु गुरु नानक सापाथ्चा जी महराज ने जब जी सावंदर ऐसे बचन द्रिड करवा देते हे मनोख मातर एचेते रखी जे नानु चेते है पाई ओजरूर दोहराया जे मेरे गुरु दी पावन बाणी विचो एपंक्तियां जिते माल केंदने अंत न करने देनना अंत अंतना वेखन शुननन ना अंत अंत właśnie क्या मन मंत अंतना जाप है कीता आकार अंत ना जापहै पारवार तवज्व मंग दियां अगली पंक्ती माल केंदने लगे अंत कारण कारण दा मतलब एगया अंत पौन दे लई आंत पौन दे वास्टे के ते बिल लाहें बिल लाहें दे अख्री अर्थ ने पतानी जगत अंदर किन्ही को लोग विल्क दे पैण है पर सचाई की है तांके अंत ना पाए जाहें सचाई एया गुरु की संगत के ओस अकालपुर्ख परिपूरण परमेशर दे विच अपेदता ते संभव है पॉसिबल है ओस विच समा जाना ते जीवन दा मनोर्थ है ओस दा रूप हो जाना ते जीवन दा मकसद है पर मनोख पानी अंदर अपनी उंगल डुबोए ते ओदे विचों एक टुबका उंगल दे नाला के बार आ जान्द है ते मनोख ओस टुबके नूँ सवाल करे के तू पानी दी संगत मानी है ए दस के समुंदर किना को गह रह है ते बड़ा सिंपल जा जवाब आएगा के मैं ए तुबका हहं मैं पूरा कंप्लीट समुंदर नहीं आ जाँ देफ फेर और तब पानी देविच देख उन्द है ते फिर और दबारा एक सवाल करो के तुब क्या होनते तुपानी दे वेचसम आगे हैं होनते दास समुंदर किन्ना गैर है ते मेरे साथ गुरु गुरुगरन सा पाथ्चा जी माराज कहन लगे होन ओ तुब का नहीं रहे गया होन समुंदर दा हिसा बन गया है पंक्ति कर्याज किर्पा सोन वड़ा आखे सब ना कहया जाए केने वाले तेरे रहे समाए जिनना ने कैन दी कोशिश कीती ओ समुंदर दा हिसाते बन गये नदिया अतय वह पंक्त में चमुंद न जानी है पताँनी समुंदर अंदर किन्याको नदिया आके समागिया एक विलखन गलोर्चिते रखनी लोड हैं उन्नी दे तक उ समुन्दर्दा हिसा नाइक समाई नहीं है पर ज़े सवेले समुन्दर्दा हिसा बन गई समुन्दर्दे वेच समा घई ओ दे तू बाद नाते ओनु अडर्यां तिवकरें की ता जास कदा यह तिसमाई satisfy यह वाला पानिकेड दुजा पानिकेड मेरे सत्गुरु गुरुग्रन साहब जी किरपा बक्षिश करन जित्तों दास ने बेंती प्रराम कीती सी तवच्जों द्याजे साथ संगत सत्गुरु गुरु अमरदास पात्चा जी माराज ये बक्षिश प्रदेने आवो संत पे हारे ओ अका काहानी ते सचाइए गुरु की संगत संपूरण गुरुगरंस साब एक एक लफज दी एक एक अक्खर दी व्याख्या कर दै ते मेरे सथकुरु गुरुगरंस साब नो पुछिये मालक यह अकाथ है जह कथिया नहीं जा सकता ते तुसी किर्पा करो ओकेडी कहानी है जड़ी एस जीव ने संसार समुंदर विच आ के करनी हैं तांगुर्देव किर्पा बक्षिश कर दियां कहन लगे तानगुर्णानक सावदा मुबार्क भचन है तवज्जों देखे सरवन करेया जे आवो पहने गल मिलें अंक सहे लडियां मिलके करें कहानियां अकात की करें कहानी आवो पहने गल मिलें अंक सहे लडियां मिलके करें कहानियां की दियां समरांत कंत कियां मानती करदा सी के बेसिक इंट्रोडक्शन जेस बानी दी विचार असी कर रहे हैं वह भी सांजी कीती जांदी पर समें दी नजाकत नू वेक देया हुए गुरु रूप खाल सा साथ संगत जी एतों ही कल तों ए गुर्बानी विचार दी लड़ी है इनू आपां अगे तोरन कोशिश करांगे मेरे साथ गुरु गुर्णानक सा पात्या जी महराज दे वेलेतों ए हुकम समुच्चे पंथ वास्ते समुच्चे जगत वास्ते के पाई सातनाम सातनाम जपना गुरु पढ़ी करेगा पुल्ला चुका लिखे मा असीस बक्षवाक्ष जी वाही गुरु गुरु जी का खाल सा वाही गुरु जी की फते अकथ कथा विचारिया अकथ कथा विचारिया अकथ कथा विचारिया